हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल nainschool पर हार्दिक स्वागत है। आज के अपने इस वीडियो में हम बात करेंगे OROP arrear के बारे में। देखिए, काफ़ी यूट्यूब पे वीडियोस बन चुकी हैं कि एरियर एक किस्त में मिलेगा और 15 मार्च तक मिल जाएगा, सुप्रीम कोर्ट ने साफ-साफ बताया है। और यहाँ पर देखिए, ये मेजर जनरल सतबीर सिंह हैं, इनकी भी तरफ से जो इनका ट्वीट है वो काफ़ी वायरल हो रहा है, जो बता रहे हैं लोग बाग कि इसमें साफ-साफ इनको भी लगता है कि ये जो एरियर है ये 15 मार्च 2023 तक एक साथ मिल जाएगा। तो देखिए, आज मैं आपके सामने पूरा सबूत के साथ, देखिए कड़वा मगर सत्य है, एक ऐसी चीज़ दिखाने वाला हूँ। देखिए, हालांकि मैं पहले भी इस पॉइंट पे बता चुका हूँ आपको, लेकिन कुछ एक्स्ट्रा मैं आज लेके आया हूँ जो आपको बताने के लिए सफिशिएंट होगा, पर्याप्त होगा कि देखिए आपको जो एरियर है सच में एक किस्त में नहीं मिलने वाला है। तो शुरू करते हैं अपना आज का वीडियो। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। देखिए, ये है मेजर जनरल सतबीर सिंह का tweet, OROP honorary Supreme Court order 9 January 23 attest time for completing the entire exercise in completing with judgment extract attest of this court is extended until 15th March 23. It is hoped full arrears will be paid by 15 March 23. ये जो ऐसा लगता है कि भाई जितना भी है एक्सरसाइज, वो पूरी एक्सरसाइज 15 मार्च 2023 तक कंप्लीट करने के लिए सरकार को कहा गया है। तो देखिए, अब हम देखते हैं सुप्रीम, ये जो है आपका ट्वीट 10 जनवरी 2023 का ही है। तो देखिए, सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर आया, इस ऑर्डर में जो सबसे इंपॉर्टेंट लाइन थी वहां पे आ जाते हैं सीधा। Mister N Venkataramani, Attorney General for India, states that the tabulation for nearly 25 lakhs defence pensioner has been completed by the CGDA Allahabad. The tabulation show shall now be processed by the CDA and will be considered by the Ministry of Defence. Time for completing the entire exercise in compliance with the judgment of this court is extended until 15 March 2023. देखिए, यहाँ पे उन्होंने बताया कि जो भी कंप्लीट एक्सरसाइज है उसको करने के लिए, पूरी एक्सरसाइज कंप्लीट करने के लिए सुप्रीम कोर्ट ने 15 मार्च 2023 के लिए बताया गया है। और यहाँ पे आपको देखेंगे तो आपको भी लगेगा कि हाँ भाई एक किस्त में एरियर मिलेगा, लेकिन अब इससे नेक्स्ट वाले पेज पे आते हैं। देखिए, ये जो है अगर आप डेट देखेंगे तो ये 16 मार्च 2022 का है, ठीक है। इसमें जब 16 मार्च 2022 में लेटर आया था, उस टाइम सुप्रीम कोर्ट में जो ऑर्डर था उसमें देखिए उन्होंने क्या बोला था।
यहाँ पे आप पढ़ेंगे तो arrears payable to all eligible pensioners of the armed forces shall be computed and paid over accordingly within a period of 3 months. देखिए वहाँ पे साफ बताया गया कि तीन महीने के अंदर ये आपको जो भी एरियर है, ड्यूज़ हैं, वो पूरा देना है। लेकिन यहाँ पे जो अभी वर्तमान है, यहाँ पे कहीं भी उसके बारे में जिक्र नहीं किया गया है, क्योंकि यहाँ पे तीन महीने का टाइम सरकार ने मांगा था, उस टाइम के लिए ही यहाँ पर अपील हुई थी और वो टाइम सरकार को मिल गया था। अब देखिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे देखिए मैं आपको senior advocate Huzefa Ahmadi, attorney general R Venkataramani और सुप्रीम कोर्ट की जो बेंच थी उन तीनों के कुछ वक्तव्य जो सुप्रीम कोर्ट में डिस्कशन हुए वो आपको बताने वाला हूँ। देखिए तो देखिए उन्होंने कहा था, there is a letter issued by Ministry of Defence in January that they may release the amount in 4 instalments. Since the case began, nearly 4 lakhs pensioner have died awaiting to receive their due. The government should consider paying the entire amount in the single installment. देखिए उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में भी बोला कि भाई 4 instalment में देने की वजह से एक instalment में कर दें, ऑलरेडी लेट हो चुका है और 4 लाख जो बुजुर्ग थे वो अपनी जान गंवा चुके हैं। Attorney General R Venkataramani ने कहा, कहा वहाँ पर जो Centre की तरफ से वहाँ पे थे उन्होंने कहा कि भाई टेबल कंप्लीट हो चुकी हैं, ये सब हम बात देख चुके हैं, final approval के लिए डिफेंस में जाएगी। By 15 मार्च, देखिए इन्होंने 15 मार्च का जिक्र किया है, जो तारीख सुप्रीम कोर्ट में बेंच ने कही थी वो तारीख इन्होंने जिक्र किया है। The money will start flowing, देखिए इसका मतलब निकालिए, the money will start flowing यानी मनी जो है फ्लो करना शुरू हो जाएगी। ये कहीं नहीं है कि भैया कंप्लीट हो जाएगा, यहाँ से शुरू होगी, यानी इससे पहले पहले आपको आना शुरू हो जाएगा किस्त, इसका मतलब ये निकल रहा है यहाँ पर। अब देखिए जो बेंच ने कहा वो भी यहाँ पर ध्यान देने योग्य बातें हैं। It is a bit of problem on the outflow as obviously some amount has to go in modernization of the army. देखिए आर्मी को modernization करने के लिए, आधुनिक बनाने के लिए यहाँ पर काफ़ी खर्चा हो रहा है, तो देखिए एक बड़ा अमाउंट है और इतना आउटफ्लो करने में प्रॉब्लम तो है, ये सुप्रीम कोर्ट ने माना। Considering the plight of the elderly pensioners, the bench requested R Venkataramani to, उनसे रिक्वेस्ट किया, try if they can be paid, कि भाई आप कोशिश करिए अगर आप कर सकते हैं, expeditiously and not delayed due to instalments, थोड़ी जल्दी कीजिए और जो instalments है उसकी वजह से ज़्यादा देरी नहीं होनी चाहिए। तो इन्होंने कहा है कि try if they can be paid, यदि आप शीघ्रता से दे सकते हैं तो उसके लिए कोशिश कीजिए। देखिए कोशिश करने का मतलब है कि सरकार के ऊपर ये डाल दिया गया है कि आप कोशिश कीजिए, लेकिन कोशिश ये नहीं पूरा बोला गया कि आपको 3 महीने के अंदर देना है, you have to pay within 3 months, ऐसा कहीं भी हार्ड लैंग्वेज, सख्त टिप्पणी यहाँ पर नहीं लग रही है। The Attorney General assured that the matter was under his close watch.
देखिए, ये पूरी की पूरी वार्तालाप थी जिसे देख के आप भी समझ सकते हैं कि ये एरियर आपको एक किस्त में नहीं मिलने वाला है। कितनी किस्तों में मिलेगा, कि क्या क्या परसेंटेज होगा, वो एक सेपरेट इशू है। देखिए, अब भी अगर आपको लगता है कि ये एरियर एक जो है पूरा एक किस्त में आपको मिल जाएगा, या आपको कुछ ऐसा लगता है कि एक किस्त में नहीं मिलेगा, आपका क्या विचार है, आप कमेंट बॉक्स में मैसेज कर सकते हैं। अपनी इन्हीं वीडियो के साथ मैं आपके साथ कंटिन्यू रहूँगा। अगर आपको ये वीडियोस, ये प्रयास पसंद आ रहे हैं तो देखिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें। फिर मिलेंगे आपसे। जय हिंद, जय भारत।